अब देखो यार दोस्तों, पर्सनली बताऊँ तो मैं इस तरह के कंट्रोवर्सी वाले वीडियो आज की डेट में नहीं बनाना चाहता, लेकिन पता नहीं इन भाई साहब को क्या हो गया है।
तो गाइस Himachal wala आप लोगों को मूर्ख बना रहा है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? तो आजकल हिमाचल वाले ने न्यू स्कैम स्टार्ट कर दिया भाई।
मतलब लैंग्वेज में नहीं सिखाऊंगा, बट इस वीडियो में हो सकता है थोड़ा ज़्यादा बोल जाऊं। अब वीडियो को दोस्तों आगे शुरू करने से पहले एक ही चीज़ आपको बता देता हूं कि Himachal wala डॉट इन पे आप जाके बेधड़क कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। जिन भी लोगों ने प्रोडक्ट खरीदे हैं, थोड़े से प्रोडक्ट लेट पहुंचे पर प्रोडक्ट उनके घर पहुंच जाते हैं। तो ऑल ओवर इंडिया में आप कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, अभी अगर आप ऑर्डर करते हैं तो आपको मिलेगी फ्री सी ओ डी, मतलब आपके डिलीवरी के कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। और C O D cash on delivery पे, मतलब आपका प्रोडक्ट जब घर पहुंच जाएगा तभी जो है दोस्तों आप पैसे पे करना। ये ऑफर अभी चल रहा है, तो जल्दी जाओ वेबसाइट के ऊपर। अब देखो दोस्तों, काम इतना अच्छा चलने लग गया है ना कि यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट में देख लो, पिछले इतने दिनों में मतलब हमने अचीव कर लिया है लगभग डेढ़ लाख के पास पास की सेल। मतलब देख रहे हो ढाई तीन सौ चार सौ चार सौ के प्रोडक्ट बेच के अब भला इतने सस्ते में चीज़ें दे रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं अब जिनको मिर्चें लग जाती है। देखो कुछ लोगों को तो नॉलेज होता है वो तो ठीक है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे ये एक छोटा भाई है मेरा, अब जरा सुनो ये क्या बोलता है।
तो आजकल हिमाचल वाले ने न्यू स्कैम स्टार्ट कर दिया भाई। कहीं भी उसकी दाल नहीं गली तो उसने भाई आजकल क्या कर रहा है, ऑनलाइन बिजनेस जो है आ, कर रहा है भाई, Himachal wala डॉट इन। और वहाँ पे वो सेल पता है क्या कर रहा है, एक मिनट यहाँ पे बनाता हूँ थोड़ा व्लॉग, व्यू भी अच्छा आएगा।
तो इस भाई के अकॉर्डिंग मैं बहुत बड़ा स्कैमर हूं जो कि स्कैम कर रहा हूं लोगों के साथ और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट नहीं सेल कर रहा हूं मैं लोगों को। देखो यार छोटे भाई, सबसे पहले तो मैं तुम्हें ये चीज़ बोलूंगा कि मैं जो हूं ना Himachal wala हूं। बहुत से लोग मुझे दोस्तों आपको पता है दो ढाई तीन लाख लोग पहले रोज़ की डेट में वीडियो देखते थे, तो तब से नाम बना हुआ है। तो दोस्तों ऐसे में ना मतलब मैं कभी भी अपना नाम खराब करने के लिए कोई डुप्लीकेट कोई भी चीज़ तो बेचूंगा नहीं। मैंने कभी बताया नहीं है दोस्तों आप लोगों को, बट सच बताऊँ तो जो टोपी मैं चार सौ पाँच सौ में सेल करता हूँ ना दोस्तों, कोई भी टोपी आप मेरी वेबसाइट से लो, अगर उसका शॉल एक साल में अगर आप फाड़ देते हो ना, मैं टोपी भी रिवर्स कर दूंगा आपको। तो दोस्तों मतलब क्वालिटी के साथ हम कभी भी कंपैरिजन नहीं करते हैं, बट इन भाई को अब यहाँ पे बिलीव नहीं हो रहा कि हम इतने सस्ते में ऑर्गेनिक चीज़ें कैसे दे रहे हैं, तो ये हमारे ऊपर क्या ब्लेम लगाते हैं, जरा आप सुनो।
आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आपके जो भी बंदे ले रहे हैं ना वो उनको पता लग जाए कि आपसे आपके साथ स्कैम कैसे हो रहा है। मैं बता देता हूँ।
चलो भाई बोल रहा है कि वीडियो को लास्ट तक देखो तो ये प्रॉपर बताएंगे कि आप लोगों के साथ स्कैम कैसे होता है, और साथ ही साथ मैं जवाब भी देता हूँ कि मैं कैसे स्कैम करता हूँ। एक्चुअल में स्कैम कौन लोग कर रहे हैं दोस्तों, आपको पूरा ये वीडियो देखना है कि ये व्यूज़ के पीछे स्कैम कर रहे हैं या फिर कोई बंदा जो एक्चुअल में हिमाचल में किसी को सपोर्ट कर रहा है, किसानों को, जो चाहता है कि भाई आ, लोगों के जो मतलब खेतों में मेहनत करते हैं दिन रात। यार कोई बोल रहा था हमारे यहाँ पे यूरिया यूज़ होता है, ऐसा कुछ नहीं होता भाई, ये बहम मत रखना। Himachal wala डॉट इन से आप जो भी प्रोडक्ट मंगवाते हो ना दोस्तों, एक सौ एक परसेंट जो है वो ऑर्गेनिक होते हैं। कोई भी लैब टेस्ट मरवा लो, ठीक है, कोई भी लैब टेस्ट। और जिस दिन अगर ये चीज़ किसी ने अप्रूव कर दी भाई, उसी दिन पूरी की पूरी कंपनी ये बंद कर दूंगा, ठीक है। बाकी खैर छोड़ो, जरा इन भाई की सुनते हैं कि ये पूरा क्या बताने वाले हैं।
भाई Himachal wala जो है बोलता है कि आपको ऑर्गेनिक चीजें मैं लेके दे रहा हूँ, जो भी है, चाहे वो दालें बेच रहा है, himachali topi बेच रहा है या और भी कुछ बेच रहा है। मैंने एक तो ऐसी चीज देखी भाई, एक कोट है जो मतलब लिटरली चौदह हज़ार रुपए का कोट है। पता नहीं किस चीज़ का कोट है, ऊन का कोट है, किस चीज़ का। चौदह हज़ार का गाइस सोच सकते हो।
अब देखो यार, इस छोटे भाई ने सबसे पहले क्या टारगेट किया एक कोट को, जो कि हमारी वेबसाइट के ऊपर चौदह हज़ार का कोट है। अब देखो छोटे भाई, अधूरा ज्ञान जो होता है ना, वो हमेशा मतलब कम ही नॉलेज देता है। अगर तुम इस कोट के बारे में पता करो तो ये है गद्दी कोट, और ये जो है वो वही लोग पहनते हैं जो गद्दी शेपर्ड्स होते हैं, या आज की डेट में बहुत सारे यूथ के लड़के भी इसे पहनने लग गए हैं, क्योंकि इसमें ना दोस्तों इतना स्ट्रॉन्ग ये कोट रहता है, अगर आप इसके ऊपर पानी भी फेंक दो ऐसे जग के साथ में ना, कोई पानी अंदर नहीं जाएगा, कितनी भी ठंड हो, मतलब ये इतना मोटा होता है भाई। इवन कई जगह तो मैंने ऐसे केसेस देख रखे हैं कि भाई बिल्कुल भेड़ की ऊन से मोटा बना होता है, तो ऐसे में अगर भालू भी पंजा मारे ना दोस्तों तो आप बिलीव नहीं करेंगे, तब भी ये कोट जो वो फटता नहीं है, इतना स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी का होता है। और मेरे छोटे भाई इस कोट को सिलाने की सिलाई ही सिलाई छः हज़ार रुपये लगती है, अगर वो भी नॉर्मल दर्जी हो तो। अगर भाई कोई वीआईपी दर्जी पकड़ोगे ना तो बीस पच्चीस हज़ार ले लेगा वो कोट की सिलाई का ही सिलाई का। तो यार जब तुम्हें पता नहीं है भाई कि ये कोट कैसे बनते हैं, कितनी हार्ड वर्क होता है इसके पीछे, कितने बंदों का वो होता है, तो यार मतलब ये लोग वही हैं भाई जिनके सामने गुच्ची या फिर वो पता नहीं कौन कौन से ब्रांड यार, ठीक है, वो लोग आके पचास हज़ार की कोई चीज़ बेच जाए, इनको वो नहीं बोलेंगे हाँ नाइकी बेच रहा है, एडिडास बेच रहा है चलेगा, Himachal wala बेच रहा है उसे पकड़ो क्योंकि वो चोर है। ये मेंटालिटी भाई, यही चीज़ें देख के जो है ना दोस्तों वो ऐसे दुख होता है कि यार ये अपने ही हिमाचल वाले हैं। दोस्तों एक चीज़ बताऊं मैं, अब जिन लोगों से मैं कैप लेता हूँ, हाँ इन भाई ने आगे आगे अगर आप देखेंगे तो ये एलिगेशन भी लगाए।
और जो बंदा ये बोल रहा है कि मैं ऑर्गेनिक चीज़ें बेच रहा हूँ, पहले तो मुझे ये बताओ ऑर्गेनिक चीज़ें ला कहाँ से रहा है? ऑर्गेनिक चीज़ें वो तो इतनी खेती नहीं करता है जो ऑर्गेनिक चीज़ें लेके आए, जो उसके पास खुद की ऑर्गेनिक चीज़ें हों। थोड़े बहुत खेत हैं उसके पास, खुद उगाता नहीं है कुछ भी। अगर सपोज एक एग्जांपल ले लेते हैं, अगर वो गांव के आसपास से किसी के साथ, किसी डीलर के साथ कांटेक्ट भी कर रहा है, वहां से लेके आ रहा है, तो फिर आपको एक बात बताओ, राजमा की दाल, ऑर्गेनिक दाल वो ढाई सौ रुपए की बेच रहा है। गाइज यही स्कैम है, वो कुछ ऑर्गेनिक चीज़ नहीं है, कोई ऑर्गेनिक चीज़ नहीं है। वो जो है वो सिंपल बाजार से लेता है, सस्ते दामों पे उठाता है और उसी को ऑर्गेनिक बोल के बेच देता है। टू बी ऑनेस्ट बता रहा हूँ आपको।
अब भाई ये खुद ही देख लिया ना तुमने, टाटा के राजमा बिक रहे हैं यहाँ पे। तो यार इसका मतलब दोस्तों अब ये तो है नहीं कि आप टाटा कंपनी के जो मालिक है रतन टाटा जी, वो कहीं आपको खेत में हल चलाते हुए दिख जाए कि हर हाँ भाई टाटा रतन टाटा जी निकाल रहे हैं तभी वो राजमा बेचेंगे। अब देखो कोई भी ब्रांड जो होता है ना दोस्तों, वो बेस्ट से बेस्ट चीज़ को आपको अच्छी कंडीशन में लाकर आप तक पहुँचाता है। वही काम मैं करता हूँ यार। यहाँ पे बहुत सारे अपने ऐसे बेचारे गरीब किसान होते हैं जो कि अपनी फसलों को बेचकर अपना घर बार चलाते हैं। तो यार उन्हें मैं सच बताऊँ ना दोस्तों, मैं यहाँ से मैं जिनसे भी लेता हूँ ना, कभी भी उनके प्राइस भी ड्रॉप नहीं करता हूँ। मैं बोलता हूँ आप जिस प्राइस पे मेरे को देना चाहते हो दो, मैं टाइम के साथ आपके प्रोडक्ट को और ऊंचा सेल करूंगा। तो भाई इस तरह से जो है ना दोस्तों मैं सारी जगह से लेता हूँ। और छोटे भाई तुम भी सुन लो, ठीक है, अगर तुम्हें भी यहाँ तुम्हारे यहाँ पे भी कोई लगता है तुम्हारे यहाँ का कोई फेमस घी है हिमाचल का, या तुम्हारे यहाँ पे कोई फेमस कोई चीज़ बनाता है, तो तुम मुझे उससे मिलाओ, मैं उससे पर्सनली कॉन्टैक्ट करूँगा। अगर मेरी वेबसाइट के थ्रू उसका भला हो जाए, किसी गरीब बंदे का घर वर चले, तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है। और सच बताऊँ दोस्तों तो बहुत से लोगों को मिर्ची इसलिए लगी पड़ी है क्योंकि सच बता रहा हूँ, मतलब यार आप कोई भी चीज़ देख लो, देखो ये जो दाल आप देखते हो, मान के चलो यहाँ पे दालों को लेकर बहुत से लोग सवाल पूछते हैं। ये दाल दोस्तों कुथली की जो दाल है ना दोस्तों, ये आप अपने बुजुर्गों से पता करो, डॉक्टर से पता करो, जिसको भी पत्थरी वगैरह होती है ना पेट में भाई, एक बार इसका सूप पी के देखो आप। मैं बोलता हूँ भाई आपके लाखों रुपए की दवाइयाँ बच जाएंगी तीन सौ चार सौ रुपए की कुल्थी की दाल खा के। और यही दाल जो अमेज़न पे भी मिल जाएगी सौ डेढ़ सौ, बट ये ऑर्गेनिक देसी चीज़ें हैं। अब इनके बारे में नहीं पता है लोगों को। यार देखो मैं अगर कोई चीज़ नकली बेचूंगा, अब इन भाई ने बोला कि भाई यही चीज़ है कि कहाँ से लाते हो, कहाँ से लाते हो, मैं देखता हूँ कि अपने यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो कोई मेहनती हो, जिसका बहुत ज़्यादा नाम चलता हो। देखो आपने ये चीज़ नोटिस करी होगी, अगर आप हिमाचल से हो कहीं से भी हो, आपको पता होता है कि आपके गांव में, आपके शहर में कोई चाचा कुलचा बेचता है, बादाम बेचता है, अखरोट बेचता है, तो आपको पता होता है कि एक्चुअल में कौन सा जो बंदा है वो सबसे ज़्यादा मतलब बढ़िया चीज़ बेचता है। तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों, इस तरह के जो मतलब सेलर होते हैं जो कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं बट वो ब्रांडिंग नहीं करना चाहते हैं, तो उनसे कॉन्टैक्ट करके और अपने को मतलब कम से कम मार्जिन रख के आप तक प्रोडक्ट पहुंचाता हूँ। और जिन लोगों को ये चीज़ महंगी लगती है, मैं एक चीज़ बताता हूँ भाई, वो अपना वहम दूर करने के लिए ऑनलाइन डिलीवरी वाली जो पार्सल को मतलब यहाँ से वहाँ भेजती हैं, डिलीवरी हो गई या फिर ये ब्लू डार्ट जैसी वेबसाइट, वहाँ पे जाके आप खुद मेरे यहाँ का एक पिन कोड डालें और अपने यहाँ का एक पिन कोड डालें और पार्सल कैलकुलेट करके देख लें, आपको पता चलेगा एक किलो का तीन सौ तीन सौ रुपये लेते हैं। तो that's why दोस्तों आज की डेट में जो है ना वो हमारा डिलीवरी का थोड़ा सा सिस्टम ढीला है। हमारे प्रोडक्ट जो भी हमारे यहाँ से ऑर्डर करता है ना, अगर मतलब हो ही नहीं सकता कि ऑर्डर आप तक पहुंचेगा नहीं, ये हो सकता है दोस्तों थोड़ा सा लेट हो जाए, बट ये भी कुछ ही टाइम तक चलेगा, बट आगे आगे ये चीज़ भी बंद कर दी जाएगी। बट यार देखो और भी बहुत सारी बातें बोली इस भाई ने जो कि मतलब मेरे तो शायद से दिमाग से बाहर थी। I think इनको सबसे ज़्यादा बुरा इस चीज़ का लग रहा होगा। कई लोग ऐसा भी होता है भाई जिनके फैमिली के लोग जो ऑलरेडी इस बिजनेस में होते हैं, राइट, कई चीज़ें होती है, मुझे नहीं पता है कि एक्चुअल में किसी को क्या प्रॉब्लम हो सकती है। बट हाँ इतना ज़रूर है दोस्तों कि आज की डेट में मैं जो खुद के लिए मार्जिन रखता हूँ ना वो बहुत ही ज़्यादा कम रखता हूँ और मेहनत बहुत ज़्यादा करता हूँ। कॉज ऑफ मुझे पैसा नहीं, मुझे ब्रांड बनाना है, ये चीज़ मेरा मोटो है, आप समझो। तो ऐसे में मैं कोई भी ऐसी गलती नहीं करूंगा जहां पे कि आप लोगों को लगता है कि भाई आप लोगों के साथ धोखा करूंगा। आप आंखें बंद करके Himachal wala डॉट इन से कोई भी चीज़ ऑर्डर कर सकते हैं। कोई भी चीज़ जो दोस्तों यहाँ पे नॉर्मल अमेज़ोन या फिर कहीं पे भी मिलने वाली, आप कोई भी सेलर से ले लीजिए, उससे सौ हज़ार गुना बेहतर है, क्योंकि कोई भी पॉलिश नहीं है, कुछ भी नहीं है, डायरेक्टली खेतों से लाकर, और मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से वो डायरेक्टली आप तक पहुँचा दी जाती है दोस्तों। अब चलो यार ऐसे लोग तो दोस्तों बोलते रहेंगे, फिलहाल जब तक आप लोगों का साथ है, देखो आप धड़ाधड़ ऐसे ही काम चलता रहेगा हमेशा, बस जाओ और ऑर्डर मारते रहो। अब देखो इतनी अच्छी अच्छी सब चीज़ें हो रही है ज़िंदगी में, तो मैं सोच रहा हूँ दोस्तों साथ ही साथ में क्यों ना अगर आप लोग थोड़ी सी मंजूरी दें आज के कमेंट बॉक्स में तो कुछ अच्छा करने की सोचते हैं। और दोस्तों ऐसे में मैं यहाँ पे सोच रहा था पहले कि एक एनजीओ खोलूँ। अब दोस्तों एनजीओ मैं सोच रहा था कि घर के आसपास ही कहीं खोलता हूँ, बट मैंने यहाँ पे देखो यार सिंपल सी बात है, मैं आपको पहले ही बोलता हूँ कि हमारे यहाँ पे ना तो बंदे आपको काम करने को मिलेंगे, अगर आप यहाँ पे बाजार में जाओगे तो ना तो आपको भिखारी देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई आपको पता है ना कैसे एरियाज है, यहाँ पे भिखारी भिखूरी सर्वाइव नहीं करते हैं, ना तो वो लोग इधर आते हैं। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पे एक ही चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में होती है, जिसको कि मुझे लगता है कि सेवा का पूरा मौका देना चाहिए, वो है हमारी गौ माता। यहाँ पे ठंड के दिनों में दोस्तों बहुत से लोग जो है ना वो अवॉइड कर देते हैं जानवर को, रोड पे चले जाते हैं। बहुत से मतलब जानवर जो रोड एक्सीडेंट में मरते हैं, क्योंकि आपको पता है कि सिंगल रोड है, तो ऐसे में गाड़ी वाले कभी कोई मतलब किसी का क्या टूट जाता है। तो ऐसे में दोस्तों मैंने सोचा कि एक एनजीओ खोलेंगे जिसमें कि हम ढेर सारे उन सब गाय बछड़े जो भी है, मतलब जो लवारिस घूम रहे हैं, जिनको खाना नहीं मिलता, उनको सबको खाना खिलाएंगे। इसके लिए दोस्तों मुझे आप लोगों का प्यार और सपोर्ट चाहिए होगा और आप लोगों की एक्चुअल में इसमें सहमति भी चाहिए होगी। तो देखते हैं कि आज का कमेंट बॉक्स क्या बोलता है, इसके ऊपर ही दोस्तों फिर आने वाले टाइम में हम इसके ऊपर प्लान करेंगे। पर फिलहाल जो दोस्तों एक एनजीओ ओपन करने का मेरे दिमाग में आज की डेट में चल रहा है, ये चीज़ मैंने आपको बता दी। तो I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले। अगर आप नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना भूले। बाकी इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हमेशा मिल जाता है, तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना बिल्कुल मत भूले। और हाँ, ठंड हो गई है भाई ज़्यादा, तो मैं अभी चल पड़ता हूँ। और एक बार फिर से बता रहा हूँ, Himachal wala डॉट इन पे ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। और भाई कैश ऑन डिलीवरी है, मैं ऑर्डर आएगा तभी पैसे देना, ठीक है। Bye bye.